तो दोस्तों देखिए एक बहुत इंपॉर्टन वीडियो है क्योंकि आप लोगा सिक्षा का तकनीकी परफेक्स जो एक्जाम है इसमें ये कोश्चन आपके कंफर्म है कि पूछे ही जाएंगे और वो कोश्चन होने वाला है फुल फॉर्म से आप मान के चलिए 75 कोश्चन आप लोगों करना है तो दो से तीन कोश्चन तो कंफर्म है हो सकता इससे ज्यादा भी कोश्चन आपके एक्जाम में पूछे जाएं इस टॉपिक से ठीक है तो यह पूरी वीडियो देखिए और देखिए इसके साथ मेरी पुर सब्सक्राइब तो वह आप लोग देख लीजेगा और यह ऐसे होने वाले हैं जो थोड़ा बहुत कंफूजन होगा क्योंकि एक्जाम टाइम में आप लोगों को पता ही है कि कंफूजन बहुत ज्यादा होता है और इसी कोश्चन भी कभी कदार जो फुल फार्म वाले होते वह गलत हो जाते हैं ठीक है तो उन्हीं के बेसिस पर रखते हुए आज हम लोग इस जो वीडियो है इसको देखेंगे ठीक है बहुत इंपॉर्टन तो ध्यान से देखेगा पहला इस पर दिया गया है जे पी जी या फिर जे पी इजी तो इसका जो फूल फॉर्म दिया गय ठीक है पोटेबल नेटवर्क ग्राफिक आप देखें यहां पर कुछ और भी आपका डाल सकते हैं ग्राफ भी डाल सकते हैं तो जी का आप लोग ध्यान दीजेगा इसमें आपका कोशन गलत होने के चांसे तो पी एंजी का क्या हो जाएगा ग्राफिक है फिर एफ एजी फ बर्क होता है क्या होता है कि पोजीशन देखी जाती है फिर इसके बाद देखें को इजी है रैंडम एसस मेमोरी फिर है साइट का बहुत इंपॉर्टन है सैटलाइट इंस्टुमेंटल सौरी इंस्ट्रेक्शनल टेलिवीजन एक्सपेरिमेंट ठीक है तो काफी इंपॉर् इंपॉर्टन जो भी पार्ट्स आपको लगे बट कुल मिलाके कि इससे आपको टॉपिक थोड़ा बहुत एक बार देख लीजेगा एक्जाम देने से पहले है फिर देखें एक बहुत इंपॉर्टन है यह है डाइट डिस्टिक इंस्टू इंस्टूट ऑफ एजुकेशनल ट्रेइनिंग काफी इंपॉर्टन यह भी और फिर दिया गया एंसी एट आप देखें एनसी एटी और एंसी टी इस पर कन्फूजन हो जाता है तो यह थ्यान दिजेगा जो एंसी एटी है वह नेशनल कॉमन एंटरेंस टेस्ट है और एंसी टीए जो है वो नेशनल कॉंसल और टीचर एजुकेशन है ठीक है तो यह द्यान दीजिएगा फिर देखेंगा इजी है नैशनल टेस्टिंग एजनसी हो जाएगा फिर इसके बाद है M O E M O small है और फिर E A ठीक है तो Ministry of Education हो जाएगा फिर दीजिए आगा तो UNI का हो जाएगा United News of Education और N A N A P का हो जाएगा नॉन अलाइंग न्यूस एजनसी पोल इजी कोशन है हो सकता है एक्जाम में पूछा जाए फिर इसके बाद दिया गया इस रो और इस रोगा फुल फॉर्म हो जाएगा इक्टर एक्सपर्ट ग्रूप फिर जी आइएफ ग्राफिक्स और इंटर्चेंज फॉर्मेट फिर जी यू आई ग्राफिकल यूजर इंटरफेस फिर है टी आइएफ टैक इमेज फाइल फिर दिया गया है पी एंजी पी एंजी देख चुकिए हम लोग एक बाद आइक कमांड लाइन इंटरफेस फिर एं मस मल्टीमीडिया मेंसजिंग सर्वेस फिर एए डबल एफ मलें ए ऐए फफ है और यो इंटरचेल चेंज फाइल फॉर्मेट फिर है एम आई डी आई मूजिकल इंस्टुमेंट डिजितल इंटरफेस फिर आ वी आई ऑडियो इस पर दे सकते हैं ट्रेश तो तो अगर दोनों में आप क्या लगाएंगे तेस्ट लगाएंगा फिर इसके बाद दिया गया है EDSAC Electronic Delay Storage Automatical Calculator फिर दिया गया है ENIAC Electronic Numericals Integrator and Computer फिर है last है EDVAC इस पर दिया गया Electronic District Variable Automatic Computer ठीक है तो यह देखिए यह थोड़ा सा ध्यान दीजेगा जो यह वर लास्ट वाले हैं इनमें भी आपके एक्जाम में question से पूछे जा सकते हैं तो यह काफी important एक बाद फिर से revise कर लिजेगा और एक्जाम देने से पहले एक बाद थोड़ा से रहा जल्दी से एक बाद देख लिजेगा जिससे कि आपको words याद रहा है ठीक है क्योंकि यहां पर कुछ भी change कर सकते हैं automatic की जगा कुछ भी ले आएं यहां पर तो वह थोड़ा से थोड़ा से याद रखेगा ठीक है चलिए क्योंकि शे बाद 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 रहा है